तो हे गाइस मैं हूँ आपका दोस्तेन होस्ट में शोओं बात कर रहा तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं यूटूब की तरफ से बहुत सारे फेक मेल आरा श्टार्ट हो चुके तो गाइस यूटूब कभी ऐसे फेक मेल आपको प्रोवाइड नहीं करता आपके चैनल से र मुझे लगा ये इनफोर्मेशन आपको सेर करनी चाहिए अगर आप एक यूटूबर हैं तो आपको ये जानना बहुत ही जरूरी है कैसे फेक मेल आपके चैनल को हैक कर सकते हैं आपकी पूरी इनफोर्मेशन को हैक कर सकते हैं और आपका चैनल आपके हाथ से भी जा सकता है तो गाइस यह था मेल, मुसे मेल क्या आया है आप खुद देख सकते हो Hello, we received complaint that there are many spam video on your YouTube channel इनका बोलना यह है कि हमें आपकी तरफ से ऐसे कुछ notification आये है कि आपके YouTube channel पे spam video टले है, ठीक है? Complain भी आई है जो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं But you don't have to worry, क्या बात है? आपको चिन्ता करने की कोई बात नहीं है We'll review your channel by our YouTube team मतलब यह बोल रहे हैं कि हम आपके channel को review करेंगे जो कि हमारी YouTube team देखेगी And let you know by email और यह इनका बोलना है कि email के थो Recommend that you do not upload new video इनका बोलना है कि भाई तब तक आपको नहीं वीडियो अपलोड नहीं करना है In this process Fill in following information and reply to this mail यह बोलन रहे हैं कि भाई यह information आपको fill करनी है और reply करना है Otherwise if your channel is not reviewed by our YouTube इनका बोलना है कि Otherwise अगर आप यह चीज़े आप details नहीं send करते हमें यह reply नहीं करतें तो आपका channel review पे नहीं जाएगा और team हमारा team आपके वीडियो को review नहीं कर पाएगी Your channel will be closed इनका बोलना है कि नहीं देख अगर वो नहीं देख पाएगी तो आपके channel को close कर दिया जाएगा Thank you for questions in this process अब यह क्या बोलते हैं Note If your channel has two step phone verification और other security verification Please Please turn off your two step phone verification And before running us by email Otherwise our YouTube team can't log in Into your YouTube channel and can't review Review it तो भाई यहाँ पे क्या बोल रहा है कि भाई दो verification होगे जो कि phone का होगा और एक email का होगा जो आपको हमें देना होगा And अगर आप नहीं देते तो Otherwise आपका channel review पे नहीं जाएगा यहाँ पे क्या है channel URL Channel content topic And copyright yes or no Your channel password तो guys YouTube के पास तो हमारा fully data रहता है तो वो ऐसे चीज़े क्यों verification क्यों मागी क्योंकि YouTube एक ऐसा platform है जो उसके platform में अगर channel create कर रहा है या video डाल रहा है तो उसके पूरी information उनके पास होती है आपके ID, password और URL की जरूरत नहीं होती और वो आपसे ऐसे mail नहीं करते कि आपको दो verification देना होगा तब हम आपकी channel को login कर पाएंगे और otherwise नहीं तो आपका channel भाई अगर उसको close करना होगा तो close कर देगा अंडर review माना होगा तो अंडर review मान लेगा और अगर उसको password ID सब कुछ करना होगा तो उसके पास सब कुछ available होता है सब कुछ कर लेता है क्योंकि ऐसे fake mail बहुत सारे receive हो रहे है तो प्लीज मैं अगर आप YouTube चैनल चला रहे हैं तो प्लीज आप परहसान मत होना और easy way आप work करते रहो अगर आप official YouTube की तरह से आपको mail आता है तो ऐसे चीज़े उसमें लिखी नहीं रहते हैं आपका reason लिखा होता है कि ऐसे चीज़े हैं आप हमें सिर्फ mail करें जो YouTube support team होती है वहाँ पे आपको tweet करना होता है या mail करना होता है वह support system में हो जाता है तो guys इन चीज़ों पर आपको बताना चाहिए तो आपको बता दिया है तो मिलते है नेक्स वीडियो तब तक के लिए good bye